एक 60 साल का आत्मी जिसका मर्डर हो जाता है जब उसकी लाइफ में 34 इयर्स की औरत आती है इस औरत का एक सजबन शोलजर भी था आज की मुवी दे हुमन स्टेन यह एक हॉलिवड मुवी है आप अपनी आइडेंटिटी से कितना भी बचना चाहो पर लास्ट में आपको यह कॉट अप कर ही लेती है मुवी में बहुत अच्छा मैसेज हमें दिया गया है तो डारेकली स्टार्ट करते है मुवी के लास्ट में सब कुछ चीज़ें मैं आपको डेटिल में समझाओंगा तो प्लीज इस वीटो को लास्ट देखेगा तो चलिए शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें गाड़ी आइस पर चल रही है यह दिखता है इस गाड़ी में कॉलमन और फोनिया होते है इनके सामने एक गाड़ी आती है और इनकी गाड़ी आइस में चली जाती है अब मुवी फिर से फ्लैश बैक में स्टार्ट हो जाती है यह जु स्टोरिए है यह हम एक राइटर बतारा है जिसका ना हुआ था नेथन नेथन के बारे में जैसे मूvir प्रोग्रेस होगी वैसे हम और भी जानेंगे यह स्टोरिए है कोलमन के बारे में यह अमेरिका में पहला jur जू डीन था जिस school का अडीन होता है, इस school को बहुत आगे लेकर गया होता है ये सब discipline के दम पर उसने किया होता है अब next in में हमें दिखता है कि वो अपने class में पढ़ा रहा होता है पढ़ाने के बाद वो present दिलेता है, इसमें कुछ लोग गायब होता है ये इन लोग को spooks बुलाता है, spooks का मतलब ghost ये कभी भी इसे दिखते नहीं तो इस context में वो उन्हें ghost पुकारता है next में दिखता है कि Coleman पर inquiry बेटी हुई होती है जिन बच्चों को इसने spooks बुलाया था, ये Negro थे ये committee उसे कह रही होती है, कि तुमने उसे spooks बुलाया है निगरों को spooks बुलाना ये गलत होता है अगर dictionary में देखा जाए, तो spooks का meaning back people होता है और ये कहना गलत होता है Coleman resist है, इस वज़े से उसे आप वो निकालने वाले होता है Coleman इसे resist करता है, उसे समझाता है कि ये कैसे हुआ था पर कोई भी उसका मानता नहीं Coleman का एक Negro ही friend होता है, जिसने उसे job दियाता है फिर भी इसके side से ये खड़ा नहीं होता इसे कोई भी अब help नहीं कर रहा था Coleman अब अपने college से resign कर देता है और घर पर आता है उसके wife उसे पूछती है कि क्या हुआ क्या है ये जब सब कुछ उसे समझाता है तो उसके wife और भी उस पर चिर जाती है Coleman के जो सब friends थे, इनके बारे में पूछती है इसे शौक लगता है कि Coleman कोई भी friend ने उसे help नहीं की थी Coleman नहीं इन सब को hire किया था पर ये सब इसके खिलाफ हो चुके है अब ये school पर case वगरा डालने वाले थे पर Coleman की wife को ये सहा नहीं जाता उसे heart attack आ जाता है और वो ही मर जाती है इसके बाद हमें दिखता है कि बहुत सारा time गुजर जाता है Coleman जहां रहता है तो उसके पास ही woods में Nathan भी रहता है Nathan एक writer था उसका divorce हो जाने के बाद वो woods में आकर रहता है Coleman अकेला में हैसुस करता है तो उसके पास हो आ जाता है Nathan Coleman का ही student है Coleman आकर उसे कहता है ये मुझे बता है कि तुम book लिक रहे हो पर अभी भी तुमारी book complete नहीं हुए पिजली books तुमारी बहुत ही success थी पर इस बार तुम अटक चुके हो Coleman कहता है कि तुम मेरे बारे में लिख सकते हो स्कूल के लोगों ने मुझे किस तरह से accused किया था और इसकी वज़े से मेरी wife मर गई इन लोगों ने मेरी wife का murder किया है अगर तुम इस बारे में book लिखोगे तो लोग इसे interested होकर बढ़ेंगे Nathan कहता है कि मैं fiction लिखता हो इस तरह की books में नहीं लिखता वो Coleman को कहता है कि तुम भी book लिख सकते हो इसमें कोई भी problem नहीं है वो उसे book लिखने में help भी करने माला होता है Coleman और Nathan दोनों अकेले ही है तो इसी वज़े से अब यह दोनों friends बन जाते है यह games खेलते हैं, drink करते हैं बहुत अच्छी friendship इनकी हो जाती है Nathan फिर उसके बारे में हमें बता रहा होता है यहां हमें पता चलता है कि Nathan को cancer है उसका cancer कभी वापस आ सकता है तो इसी वज़े से वो सब दुनिया से दूर यहां एक woods में आकर रह रहा है उसे सब लोगों के expectation से दूर रहना होता है अब दो-तिन मैने गुजर जाते हैं और Coleman ने अपनी book complete कर लिए होती है वो से लगता है कि यह बहुत ही घटिया book है इसमें वो पागल आदमी की तरह लग रहा है तो एक book वो नेथन के पास ला कर देता है यह कहता है कि अगर तुम इससे फिर से अच्छे से लिखोगे तो अच्छे से बन सकती है इस book में उसने अपने love letters भी add की होते हैं इन 1948 में जब college में था उस दीन के यह love letters थे वो एक लड़की से pair करता था अब Coleman की जो love story है यह हमें दिखाई जाती है जिस लड़की से वो pair करता था इसका नाम Stina था Stina और यह दोनों library में मिले थे उससे बात Coleman उसे बात करने लग गया और अपने room में उसे invite किया Coleman को fight करना चलगता है यह उस्टिना को कहता है Coleman कहता है कि मुझे misjudge मत करो यह कुछ strength के बारे में नहीं है fighting जो होती है कौन कितना smart है इसके बारे में होती है स्टिना कहती है तुम्हें क्या लगता है कि मैं अच्छी boxer बन सकती हूँ Coleman इसके लिए हा कहता है यह उसे boxing के सिकरनी है यह उसे सिखा रहा होता है इन दोनों में नजदी के बढ़ जाती है और एक दूसरे के साथ ही intimate हो जाते है अब हम फिर से present दिखाये गया है Coleman और Nathan रात में बात ही कर रहे होते है Coleman Nathan को कह रहा होता है कि मुझे कभी मरना नहीं है मरने की idea मुझे बहुत ही गटिया लग रही है Coleman का आज mood बहुत ही अच्छा होता है वो gramophone पर एक music लगाता है और वो Nathan के साथ dance करने लग जाता है Coleman आज बहुत ही ज़ादा ही खुश होता है तो Nathan पुछता है कि हो क्या रहा है Coleman कहता है कि मेरा affair चल रहा है आज कल मैं 34 years की औरत के साथ हो उसे जिन्दगी के बहुत ही मज़े आ रहे है Nathan पुछता है कि तुम उसे मिले कैसे Coleman फिर बता था है कि वो उसे कैसे मिला था Coleman एक store में कुछ खरीद रहा था उसे वहाँ फोनिया मिली थी उसने फोनिया को नोटिस किया था और उसके बाद वो वहाँ से चला गया था आगे वो आ गया तब उसे पता चला कि फोनिया के गाड़ी बन बढ़ चुकी है उसे लिफ उसने दी फोनिया क्या करती है जब उसके बारे में वो पूछता है कि क्या तुम्हें अंदर आना है कोलमन कहता है कि मेरी वाइफ मर जाने के पाद मैं किसी भी औरत के पास नहीं आया हूँ फोनिया कहती है कि तुम अगर सिंपाथी टुन रहे होंगे तो हो मैं तुम्हें नहीं देने वाली वो उसके साथ casual relationship रगना चाती है वो फिर गाड़ी से उतर कर अंदर चली जाती है कोलमन भी जरा सोचता है और उपर चला जाता है उपर जाने के बाद फोनिया अपने बेड़ पर निउड सोई हुई होती है इसके बाद ये दोनों intimate हो जाते है राद में फोनिया उसे निखल जाने के लिए कहती है वो कहती है कि ये personal नहीं है और इनकी relationship बहुत ही उसे casual चाहिए ये उसे ये भी कहती है कि उसे पता नहीं है कि वो इससे फिर से मिलेगी या नहीं Nixon में कोलमन उसे college से लेने के लिए जाता है college में कोलमन की कली होती है ये वो देख लेती है राद में जब ये दोनों intimate हो जाती है तो कोलमन उसे पुछता है तुम्हारे mind में चल क्या रहा है फोनिया उसे कहती है कि मेरे mind में मंटकुसो हमें ये relationship सिर्फ casual रेखनी चाहिए कोलमन मारनी रहा होता तो एक question answer करने लग जाते है कोलमन से पुछता है एक बुड़े आदमी के साथ होना ये तुम्हें कैसे लग रहा है ये थी है कि कोई भी surprises मुझे नहीं मिल रहे है इसके लिए perfect होता है कोलमन उसे उसकी life के story पुछता है ये पहले बता नहीं रहे होती पर कह देती है ये बहुत ही अमीर थी इसके फादर मरने के बाद इसके मदर ने दूसरी शादी कर ली इसके family में abuse होती थी इसी वज़े से एक घर छोड़ कर चली गई इसे बाद वो कभी एक place पर नहीं रूकी थी फॉनिया केसी भी चीज़ के बारे में जादा सोचना नहीं चाहती इसे वज़े से हर जगा से वो भागती रहती है जहाँ भी उसे job मिल जाए वहाँ वो job कर ली थी है अलग टाउन में वो चली जाती है और इसी थरा से वो जीती रहती है यह दोनों इस दूसरे के साथ होते है तब फॉनिया को कोज आवाज सुना देती है यह कहती है कि मेरा एक सख्समन है यह आर्मी में था यह हमेशा मेरा पीछा करता रहता है यह आप पागल हो चुका है और जब हम मैरीड थे तो मुझे मारा भी करता था कॉलमनों से कहता है कि वहाँ कोई भी नहीं है उसे कोई भी आवाज सुना नहीं दे रही हुथी नेकसिन में फॉनिया का एक सख्समन हमें दिखाई देता है उसकी इंटर्व्यू चल रही हुथी है फॉनिया को वह मारता था और अब्यूस करता था इसे वज़े से mental hospital में अब हो है उससे एक psychologist बात कर रही है उससे जब पूझा जाता है कि क्या उसने अपनी wife को भी मारा था तो इससे वो deny कर देता है वो कहता है कि कभी भी मैंने उसे हाथ नहीं लगाया था उसे हमारे बच्चे मिल जाए इसे वज़े से उसने इस सब साजिस रजी थी ये केरफुल नहीं रही और उसने अपने बच्चों को ही मार डाला इसके बाद कोल्मन और फॉनिया एक रेस्टोरन में आये हुए में दिखते है फॉनिया इस रेस्टोरन में बहुत ही अंकमफड विलूती है कॉल्मन फॉनिया को नेथन से मिलाना चाता है जब नेथन वहाँ आता है तो फॉनिया उस पर जिर जाती है वहाँ से गुसे में ही कार में आकर बेट जाती है कॉल्मन भी उसके पीचे पीचे कार में आ जाता है फोनिया उसे कहती है कि रेस्टोरंट बहुत ही फैंसी है मैं एक जानिटर हूँ मैं डेली में काम करती हूँ हम दोनों का कही भी ताल मेल नहीं है तुम्हारे फ्रेंड से तुम मुझे मिलवाना चाहते थे पर तुम्हारे फ्रेंड से तुम क्या कहोगे सब कोई गलत ही लगेगा कोई भी हमें एकसेप्ट नहीं करने माला फॉनिया कहती ही कि तुम्हें मुझे अब जाने देना चाहिए वो उससे ब्रेक अप कर रही होती है कोल्मन उसे कहता है कि मैं नहीं होने दे सकता मैं तुम्हें छोड़ नहीं सकता रात में हम देखते है कि कोल्मन फॉनिया की यहां सोया हुआ होता है तभी फॉनिया के एक सस्बन भाहा जाता है यहां आकर बहुत ही आवाज ही कर रहा होता है काड़ी के हौंस बजा रहा होता है कोल्मन इस पर चिर जाता है और दंडा लेकर बाहरा जाता है वो फॉनिया को घर लेकर जाना चाहता है फॉनिया ने अल्रेडी पुलिस को बुलवाय होता है पुलिस उसे जब लेकर जा रहे होती है तो फॉनिया को मर्डर बूलाता है जब फॉनिया और कॉल्मन अंदर आते है तो फोने उसके बच्चों के बारे में उसे कहती है वो अपने बच्चों की चीज़े उसे दिखाती है कहती है कि मेरे बच्चे मर जाने के बाद इन चीज़ों का मुझे क्या करना है मुझे समझ में नहीं आता यह बहुत ही दुख में होती है ये रोते रोते ही ये सब कुछ कह रही हुती है ये कहती ही कि विंटर था और मैंने फायर प्लेस चलाया था उसकी शिल्ड उससे गीर गई थी उसी वज़े से पुरा घर जल गया था इसमें उसके बच्चे भी मर गए इसके एक सजबन को ये सब पता है इसी वज़े से उसे मर्डर रही बुलाता है और नेकस दिन में हम देखते हैं कि कॉल्मन को एक लेटर मिलता है इसमें उसकी एक्स कलीग ने लिखा होता है कि उसे पता है कि वो आप क्या कर रहा है फौनिया के साथ उसका अफेर चल रहा है और वो जैनिटर है वो उसका फाइदा उठा रहा है उसपर एक केस कर सकते है इसा इस लेटर में लिखा होता है कॉल्मन फिर उसके लॉयर के पास आया होँआ में दिखता है उसका लॉयर उसे सला दे रहा होता है वो कहता है ये एक जैनिटर है इसके बारे में तुम्हें कुछ भी पता नहीं है ये society कभी भी तुम्हें accept नहीं कर पाएगी इस relationship में बहुत सारे problems आएगे और ये worth it भी नहीं होगा अगर इस town के लोगों के खिलाफ गया तो इसका जीना वो खराब कर सकते हैं कॉल्मन को इस सला पसंद नहीं आती अपने lawyer को भी fire कर देता है अब हैं फिर से young कॉल्मन दिखाया गया है कॉल्मन जब fighting करता था तो उसके professor ने उसे कहा था कि fighting तुम करते हो तो तुम्हें अच्छी से scholarship मिल सकती है कॉल्मन का interview तब होने वाला था तब उसके teacher ने उसे कहा कि तुम्हें जो cast जगे रहे है या किसी को भी मत बताना कॉल्मन जब घर आता है तो मैं पता चलता है कि कॉल्मन खुद ही negro है इनकी family में कॉल्मन एक animal है कॉल्मन black है तो फिर भी इसकी skin white है movie first में हमें बता जाता है कि ये Jew है Jew होने की identity इसने ले ली है या जब घर पर आता है तो ये सब dinner कर रहे होते है कॉल्मन के फादर को अच्छा नहीं लगता कि ये fight करता है उसके फादर उसे कहते है कि अब तुम्हें fighting वेगरा सब कुछ बन कर दोगे तुम Oxford में जाने वाले हो उसके फादर बहुत strict होते है उसके फादर जो उसे कहते है वो भी उससे करना पड़ता है इसके फादर एक train में काम करते है इस train में वो जब सरु कर रहे होते है तब ही इन्हें heart attack आजाता है और ही मर जाते है कॉल्मन फिर अपने मदर से कहता है कि ये मेरी life है मुझे क्या करना चाहिए ये मुझे decide करना होगा वो ऑक्सपर्ण में नहीं जाना चाता ऑक्सपर्ण में हमेशा निग्रों लोगों के लिए बात ही की जाती है उनके rights के लिए लड़ा जाता है कॉल्मन कहता है कि मैं कभी भी political इंसान नहीं था मैं इन सब में फसना नहीं चाहता वो एक normal आदमी की तरह एक अच्छे से life जीना चाता है वो अपने मदर को कहता है कि मैं ऑक्सपर्ण में नहीं जाने वाला ये मेरी life है प्लीज मुझे decide करने दो इसकी मदर कहती है ये तुमसे argue नहीं करने वाली इसकी मदर को दूख होता है पर इसे वो accept कर लेती है अपनी education complete करने के बाद Coleman आर्मी में चला जाता है आर्मी में भी वो Jew है इस तरह से वो लिखता है इस वाज़े से इसकी identity अब पूरी तरह किसे बदल चुकी है प्रेजेंट में Nathan Coleman से मिलने के लिए आया होता है वो उसे समझा रहा होता है ये जो तुम्हारे relationship है ये गलत है फोनिया का एकस्समन बहुत ही dangerous है वो तुम्हें hurt कर सकता है Coleman कहता है कि वो मरने से नहीं डरता उसे उसकी जो life अब है ये बहुत ही अच्छी लगती है Nathan कहता है कि लोग तुम्हारे बारे में बात करने लग गये है वो कह रहे है कि तुमने फोनिया को प्रेगनन कर दिया है Coleman को लगता है कि Nathan उसे accuse कर रहा है Nathan कहता है तुम्हारा एक अच्छा friend हो एक friend की तरह ही मुझे तुमसे बात करनी है Coleman उसे कहता है कि ये मेरे life का last love है इसके बाद में कभी मुझे intimacy से मिलने नहीं वाली ये कहे कर यहां से चला जाता है इसके बाद हमें फिर से young Coleman दिखाया जाता है अब ये army से आ चुका है पर अब भी भी वो Stina के साथ है इन दोनों की relationship अब अच्छी तरह किसे develop हो चुकी है Stina insecure हो रही होती है कि क्या ये relationship कभी आगे बढ़ेगी तो इसी वज़े से अब वो उसे अपनी family से मिलाना चाता है Stina अब बहुत ही खुश होती है Stina को पता नहीं होता है कि Coleman black है जब उसकी मदर से उसे मिलवानी के लिए लेकर जाता है तो उससे बहुत ही uncomfortable महसूस होता है उसकी मदर से वो अच्छे से बात करती है पर जब ये train से वापस आ रहे होते है तो इन रोने लग जाती है इसकी family कभी भी इन दोनों की relationship को accept नहीं कर पाएगी और इसके लिए बहुत ही heart होता है इसे वज़े से अब इसके साथ relationship नहीं रखना चाहती Coleman फिर सब उसका गुसा अपने fighting में निकालता है वो एक निग्रों से ही लड़ रहा होता है इस वो बहुत मारता है उसका professor कहता है कि वो गिर चुका था तो मैं उससे इतना मानने की ज़रूत नहीं थी यह कहता है कि निग्रों को मानने के लिए मुझे किसी की डाट पड़े यह मुझे अच्छा नहीं लगता यह खोदी निग्रों है पर यह अब भिद्वाओ करने लग जाता है यह कुछ अलग है ऐसा हो प्रिटेंड करता है अब यह फिर से बेजन दिखाया जाता है कोल्मन और फोनिया की जो रिलेशन्शिप है यह अब नेक्स लेवल पर जाती है फोनिया कभी भी उसके साथ रात में नहीं रूखती पर अब यह उसके साथ रुखने लग चुकी है अब यह रिलेशन्शिप नेक्स लेवल पर जा रही है तो फोनिया को डर लगने लग जाता है जब कॉल्मन उसके जॉब के बारे में बात कर रहाता है तो उस पर वो चीट जाती है वो कहती है कि हमेशा तुम तुमारे बारे में बात करती रहते हो तुमारे साथ जो हुआ है कि कोई बड़ी tragedy नहीं हुए वो फिर उसके साथ क्या गलत हुआ है इसके बारे में बात करती है कॉल्मन से fight ले लिती है और वहां से वो चली जाती है वो रोड से चलती जाती है और एक बर्ड हाउस पर आ जाती है एक कववा उसे यहाँ पसन आता है इसके बारे में जो पुछती है तो शौप ओनर कहती है कि इस कववा कभी भी बाहर उड़ नहीं सकता यह जब छोटा था तब से एक केज में ही है इसी वज़े से इसे उड़ना कैसे पता नहीं है जब बाहर जाता है तो दुसरे कववे उसे मारने लग जाते है फौनिया इस कववे से रिलेट कर पाती है यह कही थी कि जब मेरे बच्चे मर गए थे तो मैंने अपनी मदर को कॉल किया था उसकी मदर ने उसे पहचानने से इंकार कर दिया था जिस तरह से कववे अपनी आइडेंटिटी खो चुका है उसी तरह से अपनी आइडेंटिटी यह भी खो चुकी है इसे क्या करना है यह समझ में नहीं आता इसे अब बुरा लगता है इसे life में एक अच्छा chance मिला है कि Coleman के साथ एक अच्छी life जी सकती है अब फिर से Coleman के पास आ जाती है इसे वो sorry कहती है Coleman भी उसे माफ कर देता है उसे हग करती है और कहती ही कि वो pregnant है इसके बाद हमें दिखता है कि दोनों गाड़ी से जा रहे होते है और इनका accident हो जाता है यहाँ फौनिया का husband भी था Nathan फिर हम से बात करता है इसे पता है कि यह accident नहीं था यह करवाय गया था अब Coleman और फौनिया दोनों मर चुके है फौनिया के husband से बात की जाती है इससे जब inquiry होती है तो यह सब मना कर देता है यह कहता है कि मेरा इन सब से कोई भी समद नहीं है इसे के खिलाब कोई भी evidence भी नहीं होते तो इसे छोड़ दिया जाता है इसके बाद हमें Coleman का memorial दिखता है उसके जो सब colleagues थे अब इन्हें बहुत ही दुख हो रहा होता है यह कहते हैं कि हमने जो किया था है गलत किया था हमें अपने friend को support करना चाहिए था मरने के बाद Coleman के आरोप खतम हो चुके है Coleman का जो memorial चल रहा था है तो Coleman की sister वहा थी है Nathan जब इसे देखता है तो यह समझ नहीं पाता Coleman की sister black कैसे हो सकती है यह फिर उसे Coleman के बारे में सब कुछ बता देती है हमें फिर Coleman का एक pass का scene दिखाया जाता है वो अपनी mother के पास आ चुका है Coleman की जो wife थी वो से आप वो मिल चुका है वो अपनी mother के पास आता है और कहता है कि मेरे parents date है ऐसा मैंने उसे बताया है अगर इसे भी पता चल गया कि Coleman black है तो इनकी relationship में problem आ सकता है इसी वज़े से अपने father और mother date है इसी तरह से वो बताता है उसी mother कहती है कैसा कैसे तुम कर सकते हो हम दोनों के बारे में थीक था पर तुमारे brother sister इनके बारे में भी तुम नहीं बताओगे उसकी mother उसे कहती है कि ये भी ठीक है या तुम तुमारे बच्चों से मुझे मिलने दोगे पास साल बाद मेरा जब बड़े होगा तो मैं स्टेशन पर रुखूंगी तुम तब तुमारे बच्चों को भाँ से लेकर आना मैं सिर्फ उने देख लूँगे कोई भी कॉंटेक नहीं बनाऊंगी सिर्फ उसकी mother की यही इच्छा होती है मदर फिर सोचती है और पूछती है या तुम बच्चे भी नहीं होने दोगे कॉलमन की जीन्स तो अभी भी निग्रूई है तो अगर उसके बच्चे भी बलैक आ गए तो बहुत ही प्रॉलम हो सकती है कॉलमन ने अपनी मदर से इस तरह से बात की थी तो उसका ब्रदर उसे मिलने के लिए आता है उससे कहता है कभी भी तू मुझे आप दिखना मत मदर के पास कभी भी मत आना कॉलमन की मदर कॉलमन को याद करते करते ही मर गई वो कभी भी उसे मिलने के लिए ने आया ये सब चीज़े Colman की सिस्टर अब Nathan को बता रही होती है वो इस पर हस रही होती है ये कहती है कि जो इलजाम Colman पे थे ये बहुत ही घटिया थे Colman नीगरो था और इससे वो भागता रहता था और last में इसने उसे caught up कर ही लिया इसी वज़े से उसका पूरा career खतम हो चुका था Coleman अगर चाहता तो अपने charges वो drop कर सकता था अपनी identity अगर colleagues को उसने बता दी हो थी तो उस पर यह charges नहीं लगते Nathan हम से कहता है कि अब मैं Coleman के बारे में book लेखने वाला हूँ एक last काम इससे पहले वो करना चाता है फोनिया के husband से वो मिलना चाता है उसे पता है कि यह murderer है उसके पास वो आ जाता है फोनिया का husband frozen lake में fishing कर रहा होता है Nathan कहता है कि बहुत beautiful spot है फोनिया का husband कहता है इसके बारे में किसी को भी पता नहीं है यह अब एक दूसरे से sarcastically बात कर रहे होते है फोनिया के husband को fish नहीं मिल रहे होते है तो इससे पुछता है कि तुम्हें इसके बारे में किसा लग रहा है फोनिया के husband कहता है अगर मेरा बेटा जिन्दा होता तो उसके साथ मैं fishing करता है यह कहता है कि जब मैं वेटनाम में था तो मुझे बहुत ही stress हुआ था अभी भी मैं लोगों से नहीं मिलना जाता मैं जब वापस आया तो मैं जिस तरह से बरताव गर रहा था उसी वज़े से मेरी marriage चुट गई थी फोनिया का हस्बन पूछता है कि इस तरह के लोगों के बारे में तुम लिखते हो नेथन कहता है कि तुम जैसे लोगों के बारे में लिखता हो नेथन एसा जता रहा होता है कि इसे पता है कि इसने फोनिया और कॉल्मन को मारा है फोनिया का हस्बन फिर कहता है कि तुम वोट्स में रहते हो न, यानि कि उसका पता उसे पता है, यह कभी भी आकर उसे मार सकता है, यह फिर उट जाता है, इसके पास एक आयन का एकूपमेंट होता है, इससे में इस आइस में एक बड़ा सा होल बना सकता हूँ, फिश लाइट तो उसके body ढून नहीं पाएगा अब यह कहता है कि यह मेरे fishing करने का secret spot है अगर तुम तुमारे book में यह लिखोगे तो सब लोगो को पता चल जाएगा यानि कि अगर फॉनिया का husband के बारे में इसने कुछ भी किसी को बताया तो बहुत ही problem हो सकती है उससे पूछ रहा होता है कि क्या तुम मेरे बारे में किसी को बताओगे यह सब वो indirectly बोल रहा होता है नेथन अपनी life के लिए डरता है और कहता है कि मुझे पता है कि यह तुमारे लिए important है मैं तुमारे इस secret place के बारे में किसी को भी नहीं बताओगा नेथन फिर यहां से चला जाता है यहां में पता चल जाता है कि फौनिया के husband नहीं फौनिया और कॉल्मन को मार दिया था यही यह movie end हो जाती है अगर हम इस movie में देखे तो कॉल्मन हमेशा अपने आप से ही बचता रहता था अपनी identity उसे नहीं चाहिए थी उसकी मदर ने उसे कहा था कि आपने लोगों को छोड़ कर कब तक तुम भागते रहोगे कॉल्मन हमेशा अपनी life से भागता ही रहा कभी उसे family का जो pair होता है यह नहीं मिल पाया अगर वो अपने आपको accept कर लेता तो अपनी family के साथ वो रह सकता था उसकी mother, brother, sister इन सब को accept करकर अपनी wife के साथ उनके साथ वो रह सकता था अगर उसके बच्चे निग्रो आए तो उस पर सवाल उट सकते थे इसी वज़े से कभी भी उसने अपने लिए बच्चे भी नहीं होने दिये वो आखिर तक अपनी identity से भागता रहा पर फिर भी उस पर जो charges लगे यह वो निग्रो बुलाने के लिए ही लगे थे इसका मतलब है अगर वो चाहता तो यह charges ट्रॉप हो सकते थे फिर भी इसने यह नहीं किया यह फिर भी अपनी पहचान छुपाता ही रहा इसी वज़े से इसकी wife भी मर गए जिस तरह से कोलमन था उसी तरह से फोनिया भी थी यह भी भागती रहती थी यह जब एक दूसरे से मिले कभी भी एक दूसरे को छोड़ना नहीं चाहते थे इस बार फोनिया के पास ने उसे जकड़ लिया फोनिया के husband नहीं इन दोनों को मार दिया हम जो है हमारी family जो है इन सब को हमें accept करना चाहिए हम हमारे खुद के acceptance से ही खुश रह सकते है इस message के साथ यह movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो please इस वीडियो को like कर देजेगा बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आता रहे तो इस चैनल को subscribe कर देजे और bell notification icon दबाने में बद भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये